स्लाम लेकुम फेवर्स आज की वीडियो स्पेसिफिकली मैं उन स्टूरेंट्स के लिए बना रही हूँ जो के बंजाब इनिवर्सिटी में एंफिल और पीसटी के एडमिशन्स सीख कर रहे हैं इस वीडियो में मैं एडमिशन क्राइटेरिया और कुछ जरूरी इंस्ट्रक्शन्स को भी शेयर करूँगी तो लहाजा मेरी वीडियो को कंप्लीट देखिएगा specifically मैं information management department के students को focus कर रही हूँ जिन students ने information management के इलावा किसी और department में admission लेना है उनसे request यह है कि वो उस department की specific website, webpage या department को phone करके specific instruction जो है वो वहाँ से जरूर लेना ज़ेगा इस वीडियो पे completely rely ना की जएगा तो मैं start करती हूँ अपनी guide सबसे पहले आपके जो hundred marks है admission के उनके devian में आपको बताती हूँ कि पंजाब university कैसे उसको divide करता है academic qualification को 40 marks चले जाते हैं और इसको measure करने का जो formula है वो पंजाब university की website पर पढ़ा हुआ है इन 40 marks के जो devian है कुछ percent आपके metric, कुछ percent आपके FAC, FAC और B.A. और इसी तरहां से master's के marks को मिला कर ये 40 marks बनाये जाते हैं फिर इसके इलावा M.Phil और PhD में जब आप admission ले रहे हों तो आपकी कुछ न कुछ publication भी अगर हैं तो उसका भी आपको edge मिलता है और हर publication का आपको एक number allocate करते हैं तोटल maximum इसमें जो marks हैं वो 5 हैं यानि अगर आपकी 6 publication भी हैं तो भी आपको 5 number ही मिलेंगे इसके लावा आपका जो professional experience है आपकी relevant field में उसके भी maximum 5 marks हैं तो हर year का आपको एक number add होगा लेकिन अगर आपकी 6-7 साल भी service है तो आपको maximum जो marks मिलेंगे वो 5 होगे फिर आपके 40 marks जो हैं वो department को जाएंगे departmental test आपका होगा उसमें आपको 40 marks secure करने होंगे और इसी तरह आपके 10 marks interview के हैं तो तमाम यह जो number हैं यह 100 marks की devian है इसके लावा मैं आपको बताती हूं कुछ मजीद details आपको हर category में 50% marks qualify जरूर करने हैं admission criteria को fulfill करने के लिए for example interview में भी आपको 50% passing marks चाहिए यानि अगर 10 हैं तो आपको 5 चाहिए इसी तरह टेस्ट में भी आपको 40 में से 20 चाहिए इस हर category के अंदर जो मैंने भी पिछली slide में discuss की है आपको हर category में 50% marks secure करने हैं to qualify admission in ambulance PhD PhD का criteria थोड़ा से advance है जोके degree भी जादा है तो इसी लिए थोड़ा criteria भी change है यहाँ पर आपको आपके जो marks है test के अंदर वो 70% यानि 50% आप हर category में ले रहे हैं क्योंकि अगर एक candidate जो है उसको at least 20 marks उसकी जो academic qualification है उसमें उसको 20 marks जरूर secure करने हैं otherwise वो qualify नहीं कर पाएगा इसी तरहां MPHL में 20 marks उसने लेने हैं टेस्ट में जो department का test होगा और इसी तरहां PhD के अंदर जो कि मैंने आपको बताया था criteria 70% है तो वहाँ पर उसने 28 marks secure करने हैं टेस्ट में और 5 marks लाज़मी secure करने हैं इंटर्व्यू में चाहे MPHL हो या PhD हो तो यह तमाम criteria जो है यह पंजाब university से related है अगर आप यसी और university में admission सीख कर रहे हैं तो please उस university की specific website या instructions को follow करें अब मैं आपको specifically बता रहे हूँ हमारे अपने department यानी information management में क्या criteria है departmental test का generally criteria हर department में apply हो सकता है लेकिन वहाँ पे कुछ difference भी हो सकता है इसलिए आप उस department की specific instructions को जरूर follow की जाएगा तो MPHL का सबसे पहले criteria को बता तुए departmental test का इसमें 20 marks जो है वो आपके objective के होंगे क्योंकि total 40 marks का है आपका MPHL का test तो 20 marks आपका objective type होगा और 20 marks आपका subjective type होगा 20 marks जो आपका objective type होगा that would be just like GAT, GAT type होगा जिसमें आपका maths, English, analytical और आपका subject यानी जो आपका information management का subject है उसको coverage मिलेगा English और जो आपका subject है जो भी specific आपका subject हो information management जैसे यहाँ पर आज में discuss का रही हूँ तो इसका weight is सबसे जादा होगा और questions किस तरह के हो सकते है जनरली जो MCQs बनते हैं उसमें जाता तर target किया जाता है research questions को क्योंकि आपर एक research degree के लिए आ रहे हैं admission करने के लिए तो definitely research के कुछ सवाल हो सकते हैं उसमें आपके subject से related information management से related क्योंकि आपने में खासे courses अपनी field के अपने subject अपनी profession के पड़े होते हैं तो उससे related भी हो सकते हैं ICT को भी हम focus करते हैं IT के बगार research possible नहीं है तो इसलिए कुछ ICT और कुछ recent updates आपके profession की आपकी field की उससे related भी general question आपसे पूछे जा सकते हैं फिर आपका होता है 20 marks subjective का जिसमें आपने subjective question जो है वो attempt करना होता है ये जादा तर आपकी अपने subject आपकी field यानि information management से ही relate करता होगा इसमें कोई practical nature का सवाल भी आपको दिया जा सकता है और कोई theoretical nature का भी आपको सवाल दिया जा सकता है जिसमें आपको detail में लिखना होगा 20 marks के लिए अपने आजाती हूँ PhD की तरफ PhD में भी पैप्रन तो सेम है 40 marks का की 20 marks आपके objective के होंगे और 20 marks आपके subjective के होंगे लेकिन यहां पर ज्यादा जो focus है वो subject के उपर है यानि information management के उपर ज्यादा focus होगा तो इसलि subject जो topics आपने master's में पढ़े हैं आपने MPHL में पढ़े हैं कि उसके ओपर base करेगा और you all well known कि आपने कौन कौन से topics जो हैं subject जो हैं वो पढ़े में हैं इसमें भी इसी तरह हम research को जादा वेटिश देते हैं आपने जो courses MPHL में पढ़े हैं उनको अची तरह revise कर कर के आएं उन requirements हैं उनको जरूर पढ़े जो latest journal articles publish हो रहे हैं उनको भी एक दिफा देख लें वो भी आपको अच्छी know-how दे देते हैं profession की तो आपका objective जो है वो 20 marks का इस तरह से attempt होगा इसके इलावा subjective type होगा वो भी 20 marks का होगा जैसे कि मैंने आपको MPHL में बताया इसी तरह ये भी आपक subject based ही होगा इसमें भी आपकष को practical nature का सवाल किया जा सकता है यह आप से को build nature का सवाल किया जा सकता है यह आपक रिसपिंगरी के लिए अरहे हैं तों आप से expect किया जाता है यहां पर देखा जाता है कि आप ideas को कैसे flow देते हैं आप knowledge कितना पारे में profession के बारे में आपका write-up क किसा है आपकी कम्युनिकेशन कैसी है तो इन चीज़ों को सब्जिक्टिव में जादा फोकस दिया जाता है आपको मैं कुछ बुक्स भी रेकिमेंड करूंगी आप वैसे तो आपकी जतनी भी बुक्स हैं कोर्स की वह सबसे जादा हाई रेकिमेंड़ है आपकी रिडिंग्स आपकी बुक्स आपको जो टीचर्स ने बढ़ाई नहीं हैं मास्टर्स में एमफिल में इसके इलावा चुके इसका फोकस जादतर इस टेस्ट का फोकस जादतर रिसर्च पे होगा आप इन दो किताबों को जरूर गो थू कर कर आए जब भी आप टेस्ट देने के लिए हैं एमफिल वाले खास तोर पे इस बुक को देखें और पॉवल और कॉनवे की बहुत मशूर किताब है बेसिक रिसर्च मैथट पॉर लाइबरियंज इसको भी आप जरूर देख कर आए इसके इलावा पी एच्टी में मैं सजेस्ट करूंगी कि आप क्रेस्फिल को पढ़ पढ़ाए गई थी और जो भी आपको अधर सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाए गए थे रिसर्च के अलावा वो भी आप जरूर पढ़ कर आएं और देख कर आएं आई होप यह वीडियो आपके लिए इन्फरमेटिव होगी और आपको पजाब इनिवर्सटी में एड्मिश झालाव